diljit dosanjh एक ऐसे पंजाबी सिंगर है who has now become a true global icon. वो अपने हर नए गाने से इंटरनेट पर सेंसेशन क्रिएट कर देते हैं, लेकिन हाल ही में उन्होंने अपने गाने से नहीं अपनी मूवी चमकीला से इंटरनेट पर सेंसेशन क्रिएट किया है। चमकीला मूवी में दिलजीत ने अमर सिंह चमकीला का रोल प्ले किया जो ऑडियंस को बहुत पसंद आया है। दिलजीत ने सच में अपनी एक्टिंग स्किल से सबको शॉक कर दिया है। तो आज हम आपको दिलजीत से जुड़े ही टेन अननोन फैक्ट्स के बारे में बताएंगे कि कैसे एक पंजाबी सिंगर आज सिर्फ पंजाब में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में फेमस है। पर उससे पहले मेरा नाम है सोनू और आप देख रहे हैं Social Flux. Number one, Diljit was born on six January nineteen eighty four in Jalandhar, Punjab. उनके पिता का नाम बलबीर सिंह है और मां का नाम सुखविंदर कौर है। Diljit spend his early childhood in Dosanjh Kalan village and then he move to Ludhiana, जहां उन्होंने अपना formal education Shri Hari Kishan public school से कंप्लीट किया। नंबर टू, दिलजीत ने अपना नाम भी बदला है। दिलजीत ने अपनी सिंगिंग करियर की शुरुआती दिनों में गुरुद्वारों में परफॉर्म किया था। In 2002 he release his first album with Fine Tone cassettes. Fine Tone के ही राजेंद्र सिंह ने दिलजीत को यह सजेस्ट किया था कि वह अपने नाम को दलजीत से दिलजीत कर लें। Rajendra Singh also help him to make debut in Punjab music industry. Number three, Punjabi music industry में डेब्यू करने के बाद diljit dosanjh ने आगे भी कई एल्बम रिलीज किए जो बहुत सक्सेसफुल भी साबित हुई। 2016 में लंदन के वेम्बली अरीना में दिलजीत ने परफॉर्म किया था and after Gurdas Maan Diljit is second Punjabi singer to sell out the Wembley Arena. Number four, 2014 में आया प्रॉपर पटोला ने दिलजीत को इंटरनेशनल रिकग्नाइजेशन दिया था। Proper Patola was first song in Punjabi language to feature on Vevo. साथ ही कैलिफोर्निया में होने वाली art and music festival Coachella में भी परफॉर्म करने वाले वह पहले इंडियन हैं। Number five, Punjabi music industry में डेब्यू करने के बाद दिलजीत ने 2011 में पंजाबी फिल्म इंडस्ट्री में भी डेब्यू किया। उनकी पहली movie the lion of Punjab box office पर तो कुछ खास कमाल नहीं दिखा पाई, लेकिन मूवी के गाने लक 28 कुड़ीदा एक मेजर सक्सेस साबित हुआ था। यह गाना एशियन डाउनलोड चार्ट पर नंबर वन पर था। Number six, apart from singing and acting Diljit एक फिलेंथ्रोपिस्ट भी हैं। उन्होंने 2013 में अपने बर्थडे के दिन सांझ फाउंडेशन लॉन्च किया था जो needy and under privilege children and senior की मदद करती है। सांझ फाउंडेशन रेलेवेंट इशू जैसे depression, self confidence and career development पर भी बात करती है। Diljit is also a sneaker head. He love to wearing and collecting sneakers. Diljit के पास एडिडास ईजी 750 बूस्ट नाम का स्नीकर है जिसका कॉस्ट अराउंड सिक्स लाख है। दिलजीत दो क्लोथिंग कंपनी के भी ओनर है जिनका नाम अर्बन पेंडू एंड वियर्डेड है। नंबर एट, जैसा कि हमने पहले ही कहा था कि दिलजीत एक ट्रू ग्लोबल आइकन बन चुके हैं। उन्होंने सात बार ब्रिट एशिया अवार्ड जीता है और साथ ही Diljit is the first turban Sikh to have his wax statue at Madame Tussauds museum. तो यह थी diljit dosanjh से जुड़ी कुछ अननोन फैक्ट्स। अगर आप इसके अलावा दिलजीत के बारे में कुछ और जानते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।